एक इच्छा कुछ नहीं बदलती। अगर आप एक निर्णय लेते हैं तो कुछ बदलता है, लेकिन अगर एक निश्चय कर लें तो सब कुछ बदल देता है। तो हमें इच्छा नहीं, जैसे कि हमारे पास हमें इच्छा होता है कि हमें एक मोबाइल लेना है, तो इच्छा से कुछ नहीं, हम मोबाइल नहीं खरीद पाएंगे। लेकिन निर्णय लेते हैं कि नहीं मुझे खरीदना है तो शायद आप ले पाएंगे। लेकिन आप एकदम ठान लेते हैं, निश्चय कर लेते हैं मोबाइल लेना है, तो आप उसके लिए मेहनत करेंगे, उसके लिए परिश्रम करेंगे तो आपको मोबाइल मिल जाएगा। तो हमें कोई भी कार्य के लिए निश्चय करना पड़ता है। तो आज निश्चय कीजिए और आज का पूरा सेशन कंप्लीट करिए। पहले आज का सेशन जो प्रोडक्टिविटी का है, तो प्रोडक्टिविटी में मतलब देखिए, इसको हिंदी में बोलते हैं उत्पादकता। तो ये होता क्या है, मान लीजिए एक लड़का है जिसका नाम है मिस्टर ए रखते हैं, एक और लड़का है जिसका नाम हम मिस्टर बी रख लेते हैं। देखिए मिस्टर ए जो है एक चैप्टर को पढ़ने में एक घंटा लगाते हैं, लेकिन वही चैप्टर एक चैप्टर को मिस्टर बी पढ़ने में चार घंटा लगा देते हैं। तो इसमें प्रोडक्टिविटी मिस्टर ए का जो है ज्यादा है, एक घंटे में एक, एक चैप्टर पढ़ लेते हैं। अगर ये चार घंटा यूज करते हैं तो चार चैप्टर पढ़ते हैं, मतलब इनका प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, ये ज्यादा उत्पाद कर, निकाल रहे हैं। लेकिन ये चैप्टर वन जो एक ही चैप्टर चार घंटे पढ़ रहे हैं, तो इनको चार चैप्टर करने में सोलह घंटे लगेंगे। तो इनको एक ही काम को करने में ज्यादा समय लग रहा है, तो इनका प्रोडक्टिविटी क्या है, कम है। मिस्टर बी का प्रोडक्टिविटी कम है। इसी तरह कंपनी में भी यूज होता है। अगर आप का, काम करते हैं, ये काम कोई करने में ज्यादा समय लगाता है तो प्रोडक्टिविटी क्या होती है, कम हो जाती है। अगर कम समय लगाते हैं तो प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी, कंपनी का फायदा ज्यादा होगा और देश की अर्थव्यवस्था भी बढ़ अच्छी हो सकती है, विकास भी हो सकता है। ये जितना प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगा उससे देश का विकास भी अच्छा होगा, इकोनॉमी भी सुधरेगी। तो यही है हमारा आज का चैप्टर प्रोडक्टिविटी, उत्पादकता। क्वेश्चन नंबर वन है, ड्यूरिंग यूजिंग एटीएम, हम जब एटीएम यूज करते हैं तो ऑथेंटिकेशन क्या, ऑथेंटिकेशन क्या यूज करते हैं कस्टमर द्वारा, क्या कौन सा ऑथेंटिकेशन यूज होता है? क्या कैश आपका ऑथेंटिकेशन है? क्या बैंक का आईएफएससी कोड आपका ऑथेंटिकेशन है? क्या पिन आपका ऑथेंटिकेशन हो सकता है? या केवाईसी हो सकता है? केवाईसी मतलब नो योर कस्टमर। और देखिए आप जब भी अपना एक एटीएम लेकर जाते हैं तो आपका ऑथेंटिकेशन मतलब उसको एटीएम को यूज करने के लिए आप पिन यूज करते हैं। तो यहाँ पर ऑथेंटिकेशन का कार्य आपका क्या हो सकता है, पिन हो सकता है। अगर आपका मोबाइल का ऑथेंटिकेशन के लिए आप अपना मोबाइल का पासवर्ड रखे होंगे, या फिंगरप्रिंट सेंसर यूज करते होंगे, या फ्रंट कैमरा यूज करते होंगे, तो ये सब जो है ऑथेंटिकेशन है, ठीक है। ये सब सिक्योरिटी पर्पज से यूज किया जाता है। तो आपको आप एटीएम का सिक्योरिटी क्या हो गया, पिन हो गया।
आपके, अ, अ, लॉगिन करने के लिए एक, अ, आता है प-, पासवर्ड और एक वन टाइम पासवर्ड भी होता है जो आपका सेकंड, अ, टू स्टेप ऑथेंटिकेशन होता है। ये आजकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अपने मोबाइल में भी लगा कर रखिएगा। टू स्टेप ऑथेंटिकेशन, कोई भी लॉगिन करने के लिए भी टू, टू स्टेप ऑथेंटिकेशन ला कर रखिए, मतलब ओटीपी जरूर रखिएगा ताकि आप कोई भी आपका आईडी लॉगिन करे तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आए तभी वो लॉगिन हो पाए, चाहे वो पासवर्ड इंटर करे तब पर भी। तो ओटीपी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, वन टाइम पासवर्ड। केवाईसी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, नो योर कस्टमर, ठीक है। और पोस्टल इंडेक्स नंबर होता है पिन, ये पिन का पोस्टल इंडेक्स नंबर। और ये देखिए इसका सही आंसर है वो पिन है। और ये पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर भी होता है इसका, पिन का पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर एक और होता है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। और पिन कोड जो होता है, पिन कोड उसका पर्सनल इंडेक्स नंबर भी बोलते हैं। केवाईसी होता है नो योर कस्टमर। तो देखिए एक क्वेश्चन से हम बहुत सारे क्वेश्चन बनाएंगे एग्जाम में जो आ सकते हैं आपके। यहाँ पे देखिए एटीएम पूछा गया तो एटीएम का देखिए क्वेश्चन भी आ गया, एक्सपेंशन। एटीएम का फुल फॉर्म बताइए। एटीएम देखे होंगे, बहुत से लोग यूज किए होंगे एटीएम कार्ड को, तो एटीएम में यूज होता है। तो एटीएम होता क्या है? एसिंक्रोनस टेलर मशीन या automated teller machine, automated teller time machine या autonomous time machine, automatic teller machine या ऑटोमेटेड टेलर मशीन। एटीएम का फुल फॉर्म हमेशा याद रखिएगा, एटीएम जाते हैं तो उसका फुल फॉर्म याद रखिए, ऑटोमेटेड या ऑटोमेटिक टेलर मशीन। टेलर, दर्जी वाला टेलर का स्पेलिंग मत लिखिए, और लिखने के लिए कोई बोल दे तो T A I L O R मत लिख दिया, T E double L E R होता है। यहाँ पर मीनिंग में मिस्टेक नहीं है, टेलर का स्पेलिंग वही है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या है, लो प्रोडक्टिविटी। लो मतलब वही लड़का एक, एक घंटे में चा-, एक घंटे में मतलब चार घंटे में एक चैप्टर पढ़ रहा था, प्रोडक्टिविटी उसका लो है। तो लीड क्या करता है, क्या दर्शाता है, क्या जॉब सिक्योरिटी को, क्या जॉब सिक्योरिटी को दे, दे, दर्शा सकता है, या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को दर्शा सकता है, या डिक्रीज इन जीडीपी। जीडीपी क्या है? जीडीपी होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब घरेलू उत्पाद होता है। इसको ये जो यूज होता है देश के या किसी कंपनी के इकोनॉमी को बताता है, ये इकोनॉमी को बताता है जीडीपी, क्या देश का विकास का क्या स्तर है, ये सब बताता है। जीडीपी से हम पता कर सकते हैं। Increase in GDP per capital, अगर आप प्रोडक्टिविटी कंपनी में कम हो रही है तो क्या उस, अ, उस जो जॉब, जॉब कर रहा है उसको आप निकाल तो नहीं सकते हैं। क्या पॉलिटिकल स्टेबल नहीं होगा, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपका जो जीडीपी होगा विकास दर कम हो जाएगा। GDP gross domestic product, GDP का फुल फॉर्म याद रखिएगा, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये जो होगा आपका डिक्रीज हो जाएगा, विकास कम हो जाएगा, अर्थव्यवस्था कम हो, कम हो जाएगा आपका। ये सही आंसर है। जब लो प्रोडक्टिविटी होगा, कम आपका प्रोडक्ट कंपनी से कम निकलेगा, तो वो आपका देश के लिए विकास में भी इकोनॉमी पर प्रभाव पड़ेगा, जीडीपी कम हो जाएगा। तो प्रोडक्टिविटी भी कंपनी का हाई होना चाहिए। Production is determined as a ratio of, production याद रखिए, ये हमने बताया नहीं है तो इसको शायद ऑप्शन आप ना दे पाए। प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी ये जो होते हैं इसका रेशियो जो होता है आउटपुट बटा में इनपुट होता है, आउटपुट बटा में इनपुट, ये रेशियो होता है, आउटपुट और इनपुट ये रेशियो है प्रोडक्टिविटी का और प्रोडक्शन का, ये सब, अ, अ, रेशियो होता है प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्शन का, आउटपुट बटा में इनपुट, ये याद रखिएगा। प्रोडक्टिविटी का प्रोडक्शन का ये जो रेशियो होता है आउटपुट बटे में इनपुट। तो यहाँ पर भी देखिए प्रोडक्टिविटी जो है इज डिफाइंड, प्रोडक्टिविटी पूछा गया, यहाँ पर प्रोडक्शन पूछा गया, यहाँ पर प्रोडक्टिविटी पूछा गया, तो रेशियो क्या हुआ, रेशियो क्या हुआ, नीचे comment भी कर दीजिएगा। इसका जो होगा आउटपुट बटे में इनपुट, प्रोडक्ट के आपको जो प्रोडक्ट का जो रेशियो है, जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं, उत्पाद जो निकल रहा है कंपनी से, उसका रेशियो होगा आउटपुट बटे में इनपुट। अब देखिए एक्सपेंशन ऑफ एटीएम वहां पर भी था, लेकिन यहाँ पे जो आपका ऑप्शन जो है ऊपर नीचे कर दिया गया है, तो देख लीजिए क्या है, वही होगा ऑटोमेटेड टेलर मशीन, चेंज थोड़ा ही ना हो जाए, दो बार तीन बार देंगे तब पर भी वही रहना चाहिए, ऑटोमेटेड टेलर मशीन। अब कंफ्यूज मत होइएगा, कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखिए ऑटोमेटेड टेलर मशीन। एग्जाम में देखें ए ए ए ए, ए है, ए है, ए, चलो ए है, यहाँ पे देखते हैं ए है, चलो यहाँ पे भी ए है, टी है, चलो टी मार दे, टी है, एम है, एम है, पहला दे, मार देखिए, मार दिए इसको, खत्म हो गया, जाए गया नंबर, गया एक नंबर। ये सब ध्यान रखना है, ऑटोमेटेड टेलर मशीन। अब यहाँ देखिए, यहाँ the process used by business, किसी भी बिजनेस के द्वारा एक प्रोसेस यूज किया जाता है टू वेरीफाई, क्या वेरीफाई करना है, to identity of their client, वो अपने कस्टमर की आइडेंटिटी यानी पहचान को वेरीफाई करने के लिए क्या प्रोसेस है। कोई भी बिजनेस, कोई भी बैंक, कोई भी कंपनी या कोई भी जगह पर अपने कस्टमर को जानने के लिए हम एक यूज करते हैं, वो होता है केवाईसी, नो योर कस्टमर। केवाईसी कराने के लिए आप अपना आधार कार्ड यूज कर सकते हैं, वोटर आईडी यूज कर सकते हैं, आवास यूज कर सकते हैं, पैन कार्ड यूज कर सकते हैं, ये सब केवाईसी होता है। आप अपने मोबाइल को केवाईसी कराएंगे, जो फोन पे पेटीएम होता है आपका, आजकल बैंक का केवाईसी हुआ होगा, ये सब केवाईसी होता है। अपने कस्टमर को जानने का प्रोसेस होता है कि केवाईसी। ये देखिए केवाईसी, जीडीपी का फुल फॉर्म पता चला है, जीडीपी भी क्या होता है, देश की अर्थव्यवस्था के बारे में बताता है कि अर्थव्यवस्था है कहाँ पर, विकास कहाँ पहुंचा है। तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एटीएम होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, और टीएफपी पूछ दिया तो ये भी याद रखिए, टीएफपी का फुल फॉर्म होता है total factor productivity, total factor productivity होता है, टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी।
याद रखिएगा टोटल फैक्टर और यहाँ पे प्रोडक्टिविटी लिखा है, ये होता है टी एफ पी का फुल फॉर्म। तो एग्जाम में जो पूछा जाए तो कंफ्यूज मत होइए, सही से मार्क क्या आइएगा, और ध्यान रखिए ये सब चीजें जो बता रहे हैं। आठवां देखिए, what is the advantage of automation. Automation मतलब क्या होता है? ऑटोमेशन देखिए, आप कंपनी में ऑटोमेटिक कार्य होना शुरू हो गया, बहुत सी कंपनियां अब ऑटोमेटिक मशीन्स रखने लगी, वहां पे उससे क्या होगा, अब देखिए आदमी लेबर की आवश्यकता कम हो जाएगी। अगर हम जहाँ दस आदमी काम करते थे वहां पे ऑटोमेशन अब ऑटोमेटिक आ जाएगी। अब ऑटोमेटिक गाड़ी भी आ रही है, ऑटोमेटिक गाड़ी चलेगी तो वहां पे ड्राइवर का भी काम खत्म हो जाएगा। तो इससे क्या हो जाए, और ये भी होगा कि काम के करना फास्ट भी होना शुरू हो जाएगा। तो इसमें देखते हैं क्या ऑप्शन क्या है। ऑटोमेशन के एडवांटेज हमने कई बता दिए हैं, जैसे कि ऑटोमेशन अगर आता है तो आपका जल्दी जो काम होगा फास्ट होना शुरू हो जाएगा। डिसएडवांटेज ये है कि लेबर की संख्या घट जाएगी और इसमें टाइम या आपका पैसा भी बहुत बच जाएगा, लेबर चार्जेस भी बच जाएगा, ये सब होता है। तो देखिए ऑटोमेशन में यहाँ पर जो ऑप्शन क्या है, रिड्यूस ऑपरेशन टाइम, ये हो सकता है ऑपरेशन टाइम घट जाएगा, तो ये तो सही हो गया, पहला ही सही हो गया। हाई इनिशियल कॉस्ट ये तो कुछ खास नहीं है, और अनप्रिडिक्टेबल डेवलपमेंट कॉस्ट ये भी कोई खास नहीं है। सिक्योरिटी थ्रेट्स ये भी नहीं, ऑटोमेशन में हो सकता है थोड़ा सा सिक्योरिटी थ्रेट्स होते हैं, मान लीजिए ऑटोमेटिक हो रहा है कुछ गड़बड़ हो सकता है, लेकिन अगर हम इनपुट सही देंगे और सारी चीजें उसको ऑपरेट करेंगे सही से तो वो सिक्योरिटी अच्छी रहेगी, ठीक है, जब तक उसके बाहर से कुछ इनपुट गलत ना दिया जाए। आपको भी पता है कंप्यूटर एरर नहीं देता है या कभी कोई मशीन, जब तक उसमें इनपुट गलत ना दिया जाए। तो इसका जो एट का जो आंसर है रिड्यूस मतलब घटा देना, ऑपरेशन टाइम को घटा देता है। अगर आज कोई मान लीजिए जोड़ना है, पचास अंक जोड़ना है, पचास चीजें दस बीस तीस चालीस इसमें उनचास अड़तीस, इसको जोड़ने में एक आदमी को दे दिया जाए तो बहुत टाइम लगाएगा, लेकिन वही कैलकुलेटर में फिट कर देते हैं, ऑटोमेटिक वो जोड़ देगा, ठीक है। और मान लीजिए दिन भर में कितने वर्कर्स आए, एक आद, एक आदमी लगा गिनने और उसे एक, एक हम लगा दिए बायोमेट्रिक सेंसर, बायोमेट्रिक अटेंडेंस लगा दिए, जो भी आया अब लास्ट में रिपोर्ट देख लेंगे कौन कौन सा है, एक सेकेंड में पता चल जाए। अब यही होता है कि जाओ एक आदमी को भेजो, जाओ गिन कर लाओ कितने कंपनी में कितने वर्कर्स हैं, तो इसमें ऑपरेशन टाइम लगता था। मतलब इस तरह से आपका जो ऑटोमेशन जो है, जो ऑटोमेटिक कार्य होने से आपका ऑपरेशन का टाइम भी घट जाएगा और लेबर भी कम हो जाएंगे, कंपनी भीड़ भाड़ भी कम हो जाएगी, लेकिन डिसएडवांटेज हो जाएगा कि बेरोजगारी और बढ़ जाएगी। नाइन नंबर देखिए, what is the unemployment rate. तो एक अनएम्प्लॉयमेंट रेट निकालना है, बेरोजगारी का रेट निकालना है, ठीक है। कैसे? तो एक 125 मिलियन पीपल हैं, कितने लोग हैं? 125 मिलियन, उसमें से 100 मिलियन जो लोग हैं वो एम्प्लॉयड है। एम्प्लॉयड मतलब कहीं कार्यरत है, कार्य कर रहे हैं किसी कंपनी में। कितने? 100 मिलियन लोग। और 25 मिलियन लोग जो है बेरोजगार हैं, आर नॉट मतलब कोई भी एम्प्लॉय नहीं है किसी भी तरह का। तो हमें निकालना है बेरोजगारी की रेट क्या है, दर के बताना है। तो देखिए अब रेट आपको पता है, मैथ में पढ़े होंगे, तो इसका रेट हम फिर से बता देते हैं। रेट निकालने के लिए टोटल होता है 125, उसके ऊपर हम पच्चीस बटा में 125 कर दिए इंटू 100 मिलियन पीपल है टोटल, कितना एम्प्लॉयड कितना है 100 मिलियन, तो इसे करते हैं तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पांच बार में ये हो गया, अब पांच को कटाते हैं 100 बार में तो 20, तो हमारा आंसर कितना हुआ, ये जो 20 हुआ वो सही आंसर है, 20% हमारा अनएम्प्लॉयमेंट रेट होता है। ये तो आपको रेट निकालना ये तो पता ही है, रेट निकालना कैसे निकालते हैं, ये तो निकाल ही सकते हैं, बस समझना है आपको। और देखिए क्वेश्चन इंग्लिश में है, इसका मतलब एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है, इसमें क्वेश्चन ज्यादातर इंग्लिश में ही रहेंगे और इंग्लिश में ही समझ में आएगा, और ज्यादातर हिंदी में रहेगा तो उसको समझ नहीं पाएगा, ठीक है। और कंप्यूटर को लिख देगा गणक, संगणक, तो आप समझ नहीं पाएंगे संगणक होता क्या है, इसलिए इसलिए इंग्लिश में भी ट्राई करने की कोशिश कीजिए। इसमें देखिए which market determines the real wages and unemployment, कौन सा मार्केट जो है, पहले मार्केट आप समझ लें, मार्केट तो आप भी जानते हो वैसे, जहां पर हर एक तरह का सामान मिलता है, लेकिन यहाँ पर जो मार्केट की बात हो रही है ये आपको बस सब्जी बाजार नहीं है, नहीं कपड़ा का बाजार, यहाँ मार्केट और दूसरे मार्केट की बात हो रही है। तो यहाँ पर रियल वेजेस, रियल वेज मतलब वेतन, तनख्वाह हो जाएगा, तनख्वाह या मजदूरी। तो ऐसा कौन सा मार्केट है जहाँ पर तनख्वाह या तनख्वाह पर आपको एम्प्लॉय मिल, मिलेंगे। तो सबसे पहले देखिए आपको कैपिटल और मनी मार्केट के बारे में थोड़ा बता देते हैं। देखिए मार्केट एक होता है फाइनेंशियल मार्केट, जहां पर पैसों का एक्सचेंज होता है, जहां पर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का एक्सचेंज होता है। एक कंपनी दूसरे कंपनी को फाइनेंशियल सपोर्ट करती है, पैसे का लेन देन करती है। जब इस कंपनी को या इस बैंक को, बैंक भी होता है, बैंक को कुछ पैसे ही काम है तो दूसरे बैंक से ले लेता है, दूसरे बैंक को काम है तो दूसरे बैंक से ले लेता है, उसके यहाँ पे कुछ कागज रखने पड़ते हैं। तो फाइनेंशियल मार्केट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कैपिटल मार्केट, एक होता है मनी मार्केट। तो मनी मार्केट क्या होता है कि मनी मार्केट में आप शॉर्ट टर्म के लिए फंड रेज करते हैं मनी मार्केट में और यूज करते हैं। तो मान लीजिए किसी कंपनी को तो कुछ ही समय के लिए, यानी साल भर के लिए, मिनिमम सा, मैक्सिमम साल भर का होता है, साल भर के लिए कुछ पैसे चाहिए, साल भर छह महीने के लिए, तो मनी मार्केट यूज करती है। मनी मार्केट में क्या करती है कि पैसे लेने के लिए किसी बैंक से अपने डॉक्यूमेंट्स रखकर कुछ पैसे ले लेती है, जितना पैसा उसको आवश्यकता है उसके डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से वो ले लेती है एक साल के लिए मनी मार्केट में, तो उसको मिल जाता है। वो डॉक्यूमेंट्स लगाने होते हैं, मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट्स बोला जाता है उसको, तो वो ले लेती है मनी मार्केट्स में। अगर कोई लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए, लेकिन देखिए मनी मार्केट का ध्यान जो होता है आरबीआई इस पर ध्यान देती है, इसका कंट्रोल आरबीआई करती है। आप देखिए होंगे स्कैम 1992 था शायद, अभी कुछ दिन पहले आया था, उसमें मिल जाए, उसमें बताया गया मनी मार्केट के बारे में। हर हर्षद मेहता की कहानी आप पढ़िएगा तो उसमें मनी मार्केट के बारे में बताया गया है। तो मनी मार्केट क्या होगा उसमें देखिए इसको ध्यान रखता है मनी मार्केट को आरबीआई ध्यान रखता है, सारा कंट्रोल आरबीआई का होता है, आरबीआई।
देखिए, और कैपिटल मार्केट में क्या होता है, ये अगर किसी कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए या बैंक को लॉन्ग टर्म के लिए पैसे चाहिए तो अपने शेयर से रख के पैसे लेती है, तो उससे वो कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए यूज करते हैं, तो कैपिटल मार्केट में यूज करना होता है उसको। तो ये दोनों मार्केट हुए, ये दोनों फाइनेंशियल मार्केट हुए। लेबर मार्केट में आपको रियल वेजेस के एम्प्लॉयमेंट मिले हैं, लेबर्स मिले हैं। यहाँ पे गुड्स मार्केट है, जो आपको मार्केट जो की जो बात हो रही है, जो सामान आपको मिलेगा। तो यहाँ पर मार्केट है, जो रियल वेजेस की जो मार्केट है वो है लेबर मार्केट है। उम्मीद है आपको ये समझ में आया मार्केट, ठीक है। और ये देखते हैं which one is used to measure the economic performance of whole country और रीजन। पूरे देश और राष्ट्र का इकोनॉमिक, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस कैसा है, अर्थव्यवस्था कैसा है देश का, राज्य का और पूरे राष्ट्र का, तो उसके लिए क्या यूज करते हैं मेजरमेंट, कौन सा मेजरमेंट यूज करते हैं? तो हम यूज करते हैं, अभी हम बताए थे पिछले क्वेश्चन में, ये होता है जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये हम यूज करते हैं। पूरा साल का क्या ग्रोथ हुआ, क्या दे, देश कहाँ विकास हो रहा है, क्या हो रहा है, ये सारा आपको जीडीपी से पता चलेगा। अब हमको नीचे comment करके बताइए, टीएफपी का फुल फॉर्म मैंने पीछे बताया था पिछले क्वेश्चंस में, टीएफपी का फुल फॉर्म नीचे comment करके बताइए, टीएफपी का फुल फॉर्म हम वेट करेंगे आपके comment का, ठीक है। इसका जो आंसर है ये सही है जीडीपी, और टीएफपी का फुल फॉर्म लिखिएगा। अब ये देखिए, which one of the following not a category of pure risk. Pure risk के अंतर्गत कौन सा नहीं आता? देखो प्रॉपर्टी रिस्क जो आप, आपका प्योर रिस्क है, लाइबिलिटी आपकी जो है कंपनी की जो लाइबिलिटी है वो भी आपकी प्योर रिस्क है। आपको पर्सनल रिस्क जो है, जैसे आपका एक्सीडेंट हो जाता है, आपका आप बीमार पड़ जाते हैं, ये सब पर्सनल रिस्क है, ये सब प्योर रिस्क है। लेकिन टेक्नोलॉजी रिस्क ये प्योर रिस्क नहीं है। तो ये यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपको प्योर रिस्क, टेक्नोलॉजी रिस्क, ये प्योर रिस्क नहीं है। प्रॉपर्टी रिस्क आपकी जो कंपनी के जो प्रॉपर्टीज हैं, जमीन खराब हो गया या जमीन के साथ कुछ हो गया, लाइबिलिटी जो है आपके उसके साथ उसका नुकसान हो गया, तो वो सब आपका प्योर रिस्क है। लेकिन टेक्नोलॉजी रिस्क प्योर रिस्क नहीं है। थर्टीन देखिए, which one is not is the which one of the following is not an objective of incentive. Incentive क्या है? आप कम, किसी भी कंपनी में ज्वाइन करते हैं तो आपकी सैलरी मिलती है, और उसके अलावा एक चीज और मिलता है, जब आप, जब आप कोई कार्य अच्छा कार्य करते हैं, जो आप कंपनी के लिए कुछ अच्छा कार्य करते हैं जो आपकी सैलरी से ऊपर होता है, तो उस समय आपको कंपनी इंसेंटिव देती है। इंसेंटिव बोनस लगभग सेम होता है, या आपको जब होली पे या दशहरा मिलता है तो बोनस मिलता है। लेकिन अगर आप कोई अच्छा काम कर दिए तो आपको इंसेंटिव मिलता है, इस, या तो सैलरी इंक्रीज भी हो सकती है या कुछ बोनस के तौर पर बीच में ही आपको कि बिना किसी फेस्टिवल के आपको इंसेंटिव मिल जाता है। तो ये कंपनी वैसे अपना काम करवाने के लिए भी इंसेंटिव देती है, प्रोत्साहन करने के लिए, ताकि ऐसा काम और भी आप आगे करते रहिए और हम आपको इंसेंटिव देते रहें, ताकि आप कोई भी कार्य करेंगे, अच्छा या बुरा, अच्छा करेंगे तो कंपनी को फायदा होगा, बुरा करेंगे तो नुकसान कंपनी का होगा। तो अगर इंसेंटिव देती है तो आगे अच्छा करने की कोशिश करेंगे, और नहीं करेंगे तो आपका सैलरी से काट लेगी। तो ये भी तो आपको ध्यान रखना होगा। तो इंसेंटिव क्या है, जो इंसेंटिव का जो ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो आप देखिए, अगर आप क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं तो इंसेंटिव बढ़ सकता है, और high in improve quality high cost नहीं, ये कॉस्ट और बढ़ाते हैं तो प्रोडक्शन हाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का जा, को ज़्यादा महंगा कर देते हैं तो बि, बिक, बिक, बिकेगा कम बिकेगा ना, क्या कि हम लोग पढ़े हैं प्रोडक्ट लाइफ साइकिल में पढ़, पढ़, पढ़ना है कि अगर हमारा मैच्योरिटी स्टेज पर है, अगर कंपनी का जो स्टेज है मैच्योरिटी स्टेज में पहुंच रहा है तो क्या होगा, वहां पर हमें अपना जो कॉस्ट को क्या करना है, कॉस्ट को लो करेंगे तो प्रोडक्शन और प्रोडक्शन का कॉस्ट जो है कम होगा, तभी कंपनी का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। नहीं तो कंपनी का जो बगल में जो उसके और भी कंपटीटर्स होंगे वो आगे निकल जाएंगे। इसके लिए हमें प्रोडक्शन को लो करना होगा। तो इसका सही जवाब है यहाँ पर लो होना चाहिए, लो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, क्योंकि ज्यादा खर्च करेंगे तो कंपनी ज्यादा ना उससे पैसे वसूलेगी। तो अगर हम अपना आ, कोई भी प्रोडक्ट का ज्यादा रेट जो ज्यादा रखेंगे तो वो दिक्कत होगा, कोई खरीद नहीं पाया, जल्दी खरीद नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो हाई आउटपुट, अगर ज्यादा आउटपुट निकलता है, प्रोडक्शन ज्यादा होता है तो बढ़िया ही है, और वेस्ट को कम करते हैं तो वो भी बढ़िया है। तो लेकिन ये सब जो ये इंसेंटिव हो सकता है, लेकिन ये सब जो है, ये जो है हाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ये जो है ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। बी सही है। और भी साथ में समय समय पर प्रमोशन होना चाहिए, अगर प्रमोशन नहीं होता है तो वो भी गलत है। प्रमोशन होगा, अपने प्रोडक्ट का, का प्रमोशन होना चाहिए, ऐड निकलवाइए, बैनर निकलवाइए, ये सब इंसेंटिव्स हो सकते हैं। ये देखिए फोर्टीन देखिए, which one of this document is not acceptable for fulfilment of KYC norms. हमने शुरू में ही बताया था आपको केवाईसी के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यूज होते हैं, कौन-कौन से यूज कर सकते हैं। तो मैंने बताया था वोटर आईडी यूज कर सकते हैं, राशन कार्ड भी यूज कर सकते हैं, और रेजिडेंट सर्टिफिकेट भी यूज कर सकते हैं, आधार कार्ड यूज कर सकते हैं, लेकिन ये इनकम सर्टिफिकेट नहीं यूज कर सकते हैं, ये फुलफिलमेंट नहीं होता है। तो आपका जो सही जवाब है यहाँ पे तो फुलफिलमेंट नहीं है, ये जो नॉट वाला ऑप्शन ये ध्यान में रखा कीजिएगा। नॉट पूछा जा रहा है मतलब कौन नहीं है, तो इनकम सर्टिफिकेट नहीं है। केवाईसी करवाए होंगे, अपने अकाउंट को केवाईसी आधार कार्ड से करवाए होंगे, अपने पेटीएम यूज करते हैं तो पेटीएम को केवाईसी करवाए होंगे, फोन पे यूज करते हैं, सब केवाईसी कराते हैं। चलिए यहाँ पे एक और आ गया आपका पीएलसी के बारे में, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, इसको याद कर लीजिए। पीएलसी का फुल फॉर्म आता है product life cycle. Product life cycle में चार स्टेज दिया है, वैसे पांच भी स्टेज होता है, तो पांचवा स्टेज इसमें नहीं दिया है, पांच स्टेज भी होते हैं।
तो इसमें देखिए पहला देखिए क्या होता है, बीस पहला इसमें जो स्टेज होता है, इसमें पहला होता है आपका मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चरिंग होता है या डेवलपमेंट बोल सकते हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट होता है। पहला जब हम कंपनी में कोई भी अपना प्रोडक्ट को डेवलप कर रहे हैं तो उस समय आपका जो प्रोडक्ट का जो सेल्स होता है ना, सेल्स मतलब सेल्स जो होता है वो कम होता है। सेल्स मतलब आप बना रहे हैं प्रोडक्ट को तो सेल्स कहाँ से करेंगे, तो सेल्स कम रहता है। फिर उसको इंट्रोड्यूस करते हैं तो आपका जो सेल्स होता है, जो बिक्री होता है वो बढ़ जाता है। ग्रोथ होगा स्टेज है ना, ये रेवेन्यू मतलब प्रॉफिट ज्यादा होने लगता है, ग्रोथ भी होने लगता है। लेकिन मैच्योरिटी स्टेज पर ये हाई रेवेन्यू पर होता है। वहां से अब क्या होता है कि अब या तो अगर हम प्रोडक्ट सही रहा तो वो ऊपर तक चला जाएगा, या लोग उस अगर आप अपने मैच्योरिटी स्टेज में है, आप प्रोडक्ट में कुछ क्वालिटी नहीं लाते हैं और उसको सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करेंगे तो, और या लोगों के बीच में अगर उस आपके जो प्रोडक्ट है उस नहीं ग्रो नहीं जच रहा है लोगों को, तो लोग उसको निगलेक्ट करने लगे, क्योंकि आप मैच्योरिटी स्टेज तक आपके कंपटीटर्स हो जाएंगे। जो आप प्रोडक्ट बना रहे हैं, कंपनी और भी तो कंपनी है आप, आपके आसपास, वो भी तो बनाना शुरू कर देगी अपना, आप ही के देखा देगी। तो उस अगर आप अपना मैच्योरिटी स्टेज में जा रहा है तो आपका प्रोडक्ट का जो कॉस्ट भी है उसको कम करना होता है। अगर पहले चालीस रुपया बेच रहे हैं तो कोई आपके कंपटीटर्स हो सकते हैं, कंपटीटर मतलब जो आप एक और कंपनी खोल दिया है सेम आपकी तरह, जो आप जो बेच रहे हैं वही वो भी बेचता है, तो चालीस रुपए में आप बेच रहे हैं तो वो बीस तीस रुपए में बेचने लगा, तो क्या करेंगे लोग आपके प्रोडक्ट को डिक्लाइन करने लगेंगे। डिक्लाइन करने लगेंगे तो आपका जो सेल्स होगा गिरने लगेगा। तो उस समय आपको क्या करना था, ऊपर ले जाने के लिए आपको करना होगा, आपके आपके जो कॉस्ट को कम करना होगा, डिस्ट्रीब्यूटर्स को घटाना होगा, या डिस्ट्रीब्यूटर्स को आपको कम कर देना होगा, तो आपको बढ़ सकता है। और क्वालिटी चेंज करना होगा, क्वालिटी में भी बदलाव लाना होगा, उससे कंपैरिजन में आपके सर्विसेज भी होनी चाहिए, ऑफर्स निकालने पड़ेंगे, तो फिर आपका कंपनी का जो प्रोडक्ट होगा ऊपर पहुंचने लगेगा। तो देखिए यहाँ पे जो पूछा जा रहा है बीच स्टेज, कई स्टेज है यहाँ पे, डेवलपमेंट है, इंट्रोडक्शन है, ग्रोथ है, मैच्योरिटी है, डिक्लाइन है, ये सब स्टेजेस है। तो रैपिड रेवेन्यू ग्रोथ जो होता है ग्रोथ स्टेज पे होता है, जो मैच्योरिटी स्टेज में हाई होता है, डिक्लाइन में एकदम लो होने लगता है। इंट्रोडक्शन स्टेज में बहुत लो, यहाँ पर इंट्रोडक्शन में अभी तो इंट्रोड्यूस हो रहा है, इंट्रोड्यूस स्टेज में थोड़ा सा अभी सेल्स होता है, बहुत कम ही होता है, तो उस समय कम होता है। लेकिन ग्रोथ स्टेज में रैपिड रिवेन्यू होता है, मतलब लगभग प्रॉफिट ज्यादा होता है, ग्रोथ होता है उस समय, ग्रोथ का जो रिवेन्यू होता है बढ़ने लगता है। मैच्योरिटी स्टेज पर पूरा हाई रहता है, वहां से या तो अब डिक्लाइन होगा या तो लोगों के पसंद आने लगा, आप क्वालिटी चेंज करना तो वो हाई हो जाएगा। ये था लास्ट क्वेश्चन प्रोडक्टिविटी का। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, और कोई भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो नीचे comment कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो मॉड्यूल आने वाला है ऑक्यूपेशनल सेफ्टी का आएगा। और चैनल को शेयर कीजिए इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, और कोई भी परेशानी होता है तो नीचे comment कर सकते हैं। और इसी साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। Anil Sir ITI channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।